हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लग उमीद करते हैं काफी अच्छ होगे काफी बढ़िया होगे दोस्तो कल मैच है पंजाब किंग्स और रॉयल्ल चेलिजर बैंगलोर का मैच है कल दो मैच है तो ये पहला मैच होगा साड़े तीन बज़े से स्टार्ट होगा अगर हम बात करें पंजाब किंग्स की प्लेइंग लेवन तो सिखरदवन, प्रभव सिमरंद सिंग ये कमाल की हीटिंग करते हैं स्टार्टिंग की मैचों में तुन्हें अच्छा जलबा दिखाया था अपना उसके बद मैथ्यू सॉट मैथ्यू सॉट ने भी लास्ट दो मैच खेला और दोनों ही अच्छा खेला है तो उम्यद करते हैं कल का मैच भी बढ़ियां खेलेंगे फिर हर्पृत सिंग, सिकंदर रजा लास्ट मैच मैच वीनर रहे थे इनहीं के कारण टीम जीत पाई थी इनके और सारुक खान के फिर सैम करण, जितेश सर्मा, हर्पृत, बरार, कसीगो, रवाड़ा एन असरदीप सिंग तो टीम इनकी काफी अच्छी है गिंदवाजी में असरदीप सिंग, रवाड़ा और हर्पृत, बरार जैसे खिलाड़ी है सैम करण भी अच्छी गिंदवाजी करते हैं तो टीम काफी अच्छी है बल्लेबाजी में लास्ट में सिखरदवन नहीं खेले थे फिर भी टीम जीत गई थे क्योंकि सारुक खानों सिकंदर रजा ने मैच जिता दिया था अगर सिखरदवन खेलेंगे तो टीम ज्यादा इस्ट्रॉंग हो जाएगी ठीक है दोस्तो आप से की रिक्वेस्ट डिस्केप सर्म टेलेगराम लिंक है उसे जोइन कर लिजेगा क्योंकि लास्ट पांच में पांच मेंच हमारे पास हुए है तो उसका फाइदा उठाइए अभी उपन में चल रहे हैं अभी चलते ही रहेंगे तो फाइदा उठा लो यारो ठीक है अगर बात करें बिराट कुली की टीम यानि की आर्सीवी की तो बिराट कुली या फैब डूपलेसी ओपनिंग करते हैं फिर आते हैं महिपाल, लोम्रोर, ग्लैन मैक्सवेल, सहवाज एहमद, दिनेस कार्तिक, विनिंदू हसरंगा, हरसल पटेल, वाइन, पारनेल, मोहमद सिराज, विजय कुमार, वैसाक इनकी टीम भी काफी बढ़िया है, लास्ट का मैच इन्होंने चन्नेई सूपर किंग से खिलाफ खिला था, 227 रन का लक्ष था, मगर फिर भी एक टाइम पे लग रहा था, वो चेस हो जाएगा, जब मैक्सवेल और डूपलेसी बैटिंग कर रहे थे, फिर लाहर लास्ट मे बाद ऐसा कोई भी बलेवाज हमें देखने को नहीं मिला जिन्होंने रन बनाए है, और गेंदवाजी तो काफी कमजोर है, हर मैच में जब भी ये फर्स्ट गेंदवाजी करते हैं, तो दोस्ट सूपर रन बनते के क्यार ने बनाए, चलने सूपर किंक्स ने ये रन बनाए तो यहां पर दिखता है कि पंजाप के पस एक एक एक्स्रा पॉइंड है, कल जो होम गराउंड है वो भी पंजाब का है, तो वहाँ पर भी एक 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 एक्स् mortar प् jaga ने रहेगा, मगर ऑल सिप्ञाप की अपर लिए ग्राउंड की बात करी जाए तो 58 में से 33 में चेस हुए है 25 डिफेंड हुए है तो ज़्यादा उतना फर्क नहीं मगर 60-40 का तो है एवरेज इनिंग स्कोर फर्स इनिंग का 166 है हाइस रंच चैने से वरकिंग्स ने 240 बनाया है तो इंडिया के जो ग्राउंड होते हैं वो चेसिंग को थोड़ा ज्यादा सपोर्ट करते हैं अगर कल जो मैच है वो दिन के टाइम है तो हो सकते डिफेंड के मी समभावना ज्यादा रहे ठीक है फिर भी आप टेलिग्राम जोइन रखेगा चैनल को सस्क्राइब कर लिए वीडियो को लाइक कर दीजे दोस्तों अगर बात करें कल के मैच की पिडिक्सन की तो हमें लगता है कि कल RCB फस बैट पे आएगी और मैच जीतेगी क्योंकि RCB को अगर मैच जीतना है तो उसे फस बैट पे आना होगा और एक 200 के आसपास रन बनाना होगा उसके बाद वो डिफेंड करने पर उतरेगी तो ज्यादा चांसे कि वो मैच डिफेंड हो जाए बाकि अगर ऐसा नहीं होता है तो टेली गराम जोइन रखना ही है आपको मैं वहाँ पर कन्फर्म कर दूँगा कि कल का मैच का विनर कौन होगा बाकि आपको क्या लगता दोस्तों आप कमेंट करिए ठीक है मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई चैनल सब्सक्राइब रखिएगा